Guruji में आपका स्वागत है। दोस्तों आज 31 अक्टूबर का current affairs लेकर हम हाजिर हुए हैं। हाँ, और सबसे पहले सबको गुड मॉर्निंग। और जिन्होंने अभी ये current affairs वाले वीडियोस को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दें, साथ में जिन्होंने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो वो भी चैनल सब्सक्राइब कर दें। सबसे पहले आ, मैं आपको बता दूं कि ये pcs रिलेटेड current affairs है। आ, हम लोग current affairs पढ़ेंगे, साथ में जो इनसे संबंधित जीएस के सवाल pcs में प्री में आ जाते हैं हम उनको भी देखने की कोशिश करेंगे, जिससे कि आपको कोई दिक्कत ना हो और आप इस साल आराम से pcs pre क्रैक कर ले जाओ। स्टार्ट करने से पहले छोटी सी इन्फॉर्मेशन, एक ऑनलाइन कोर्स हम current affairs का प्रोवाइड कर रहे हैं। इसमें बहुत सारी चीज़ें आपको अलग से मिलेंगी, जो ये वीडियोस तो डेली मिलते ही हैं, अलग से मिलेंगे, और लेकिन ये थोड़ा पेड है। इसमें एक हज़ार रुपये यानी नौ सौ निन्यानवे रुपये की फ़ीस रहेगी और आप इसके लिए nine nine one nine five two one five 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 पे कॉल कर सकते हैं। और इस Pdf को आप pcs Guruji के जो टेलीग्राम चैनल है उस पर भी जाके ले सकते हैं। बताना ज़रूरी होता है ना, इतना लंबा बताना स्टार्ट करने से पहले। तो स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन, जो पहला क्वेश्चन बड़ा इंपॉर्टेंट है, पहला क्वेश्चन बड़ा इंपॉर्टेंट है। चार पांच सवाल इससे बन जाएंगे जीएस के, वो देखते हैं क्या क्या बनते हैं। पहले देखता हूँ कि current affairs आपको पकड़ पाए हो कि नहीं पकड़ पाए हो। ड्रैगन फ्लाई जो है एक प्रोजेक्ट है नासा का, ठीक है। नासा ने एक ड्रैगन फ्लाई नाम का प्रोजेक्ट चलाया है। वो किस प्लैनेट को एक्सप्लोर करने के लिए है, किस प्लैनेट को एक्सप्लोर करने के लिए है? मार्स, जुपिटर, सैटर्न या वीनस? तो दोस्तों इसका आंसर है शनि ग्रह, यानी कि आपका सैटर्न। तो सैटर्न जो है वहाँ पर ये ड्रैगन फ्लाई नाम का जो आपका मिशन है, प्रोजेक्ट है, इसको किया है। और बल्कि शनि ग्रह भी नहीं है, इनफैक्ट इसका आंसर ऑप्शन में शनि ग्रह दिया हुआ है, लेकिन इसका मेन आंसर है कि शनि ग्रह का एक चांद है, मून जो है, सैटेलाइट जो है, उसे टाइटन है, टाइटन में ये जाएगा ये, और 2034 तक ये टाइटन तक पहुंच जाएगा ये, ठीक है। तो पहले चीज़ समझिए कि अगर ये पूछ लिया जाए कि भैया ये बताओ कि किस ग्रह में जा रहा है, तो शनि ग्रह के लिए होगा ड्रैगन फ्लाई, ठीक है। और कहाँ जा रहा है ये, असल में रियल जा रहा है टाइटन, जो कि एक सैटेलाइट है, एक मून है शनि ग्रह का, ठीक है, और वहाँ पर जाएगा। दूसरा 2034 तक ये वहाँ पहुँच जाएगा, ठीक है। चलिए <clears throat> वहाँ पे सेल सेल क्रेटर में आके ही, क्रेटर ज्वालामुखी फटने के बाद जो चीज़ बचती है उसे वगैरह क्रेटर कहते हैं, ठीक है। तो ये आपके सवाल बन जाएगा। अब एक तो सवाल और भी आते हैं, अब देखिए ध्यान सुनिएगा। एक शनि के लिए एक और भी जहाज गया था, मिशन गया था, इसका नाम है कैसिनी। कैसिनी एक ऑलरेडी गया होता, तो दो आपको दिख गए यहाँ पर, एक दिख गया ड्रैगन फ्लाई, दूसरा दिख गया कैसिनी, ठीक है। ये उसने भी वहाँ पर जाके कुछ इमेजेस वगैरह भेजी थी। चलिए ठीक है, दो हो गए। अब यहाँ से मैं आपसे बोलूँ कि जो एक जीएस का सवाल pcs में कई बार आया हुआ है, जीएस में बल्कि बहुत फ्रिक्वेंटली आता भी है, कि भाई <clears throat> अलग अलग मिशन के लिए, अलग अलग प्लेनेट के लिए एक्सप्लोर करने के लिए अलग अलग जाते हैं, तो वो सब मैच द फॉलोइंग वाला सवाल बन जाता है। तो आपको भी इसको देखना है क्या हुआ। तो मार्स के लिए, पहले तो मार्स की बात करते हैं। तो मार्स के लिए जो गया था वो प्रिजर्वेंस गया था, ठीक है। मार्स के लिए गया था परसीवरेंस गया था, सॉरी गलत प्रोनाउंस किया हमने, परसीवरेंस गया था मार्स के लिए। फिर जो मरकरी के लिए गया था मैसेंजर। ये मैच द फॉलोइंग वाले सवाल बनते हैं, इस तरह सवाल आ जाते हैं, आया हुआ है सवाल बल्कि, ठीक है ना। तो मार्स के लिए परसीवरेंस, और नासा का एक था जो मरकरी के लिए, बुध ग्रह के लिए था, वो मैसेंजर, ठीक है। वीनस के लिए मैरिनर टू, कौन गया था? मैरिनर टू गया था। जुपिटर के लिए जूनो गया था, ठीक है। और सैटर्न के लिए आपका, अब देखिए यहाँ पर देखिए, जो ये ऊपर वाला गया था शनि ग्रह के लिए, वहाँ पर ई एस ए यानी कि यूरोपियन स्पेस एजेंसी है, उनके कोलैबोरेशन में ह्यूजेन जो है वो जहाज गया शनि में गया था। देखिए नासा और ई एस ए ने मिलकर भेजा था। तो एक नासा की थी ह्यूजेन प्रोब, वो भी सैटर्न पे गया था। और वॉयजर टू जो गया है वो यूरेनस और नेपच्यून के लिए गया है। तो कितने क्वेश्चन बन गए आपके? चार पांच बन गए। परसिवरेंस, मैसेंजर, मैनरे टू, जूनो, ठीक है, ह्यूजेन और वॉयजर टू। ये तीन चार चीज़ें हैं, इनको ढंग से पढ़िएगा। एक सवाल आता है। अब यहीं से मैं एक चीज़ और बोलता हूँ आपको, देखो एकमात्र मैन मेड ऑब्जेक्ट जो कि हमारे सोलर सिस्टम से बाहर निकल गया है वो है ये वॉयजर टू। वॉयजर टू जहाज जो हमारे सोलर सिस्टम से ही बाहर चला गया है, ये है वॉयजर टू, ठीक है। ध्यान रखिएगा, ये क्वेश्चन बड़े इंपॉर्टेंट है जीएस के। ये सिर्फ यहाँ पर यही ना फंसे रहना जाना ड्रैगन फ्लाई के ऊपर, यहाँ पर भी आ जाना, ठीक है। पीसेस बनना है आपको, ठीक है, लेखपाल लेखपाल नहीं बनना है आपको। अब देखो ये मैं अपने अपने नोट से मैंने कुछ कटिंग्स आपको दिए कि मैं चलो दिखा देते हैं, आपको भी मज़ा आ जाए, ठीक है। अब देखो मैं क्या बता रहा हूँ आपको। अब हम हमने बात कर लिया कि कौन सा कौन सी चीज़ कहाँ गई। अब थोड़ा शनि ग्रह के बारे में पढ़ लेते हैं, ठीक है। शनि ग्रह का <clears throat> शनि ग्रह के समझिएगा कि कुछ चाँद, कुछ सैटेलाइट्स होती हैं। सैटेलाइट पहले समझिए सैटेलाइट होता है क्या, जिनको ये नहीं पता कि सैटेलाइट क्या होता है। मान लीजिए कोई ऑब्जेक्ट है, ठीक है, और उसके इर्द गिर्द जो चीज़ें घूम रही होती हैं उसके सैटेलाइट बोलते हैं। अर्थ का एक ही सैटेलाइट है जिसको हम मून बोलते हैं। तो कभी हम मून बोलेंगे उसको या कभी सैटेलाइट बोलेंगे। सैटेलाइट का मतलब होता है कि एक चीज़ के इर्द गिर्द चक्कर काट रहा है, ठीक है। मून का भी वही काम है, हमारे सैटेलाइट को हम कहते हैं मून, ठीक है, हमारे जो प्राकृतिक सैटेलाइट को है, ठीक है। इसी तरह से ये आपके शनि ग्रह के हैं, मतलब शनि ग्रह के सैटेलाइट्स हैं, जिसमें आपका टाइटन, ये देखो आप देख रहे हो टाइटन, ये टाइटन बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। सेकंड नंबर पे रिया है, ये ये बहुत इंपॉर्टेंट है। एक है एन एनसेलेडस, ये एनसेलेडस जो है ये सबसे ज़्यादा चमकीला ग्रह है। ये देखिए आप देख रहे हो यहाँ पे मैं नोट्स में दिया हुआ है, एनसेलेडस सबसे चमकीला ग्रह है। ये फैक्चुअल सवाल है जो बार बार एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो क्या क्या पूछा जाता है? टाइटन ग्रह, ठीक, टाइटन उपग्रह और एनसेलेडस जो सबसे चमकीला है, रिया नंबर टू पे आता है ये, ठीक है। ये एग्जाम के लिए। शनि की एक चीज़ और खासियत होती है, शनि इतना कम डेंसिटी शनि की है, इतना हल्का है कि अगर मान लो पानी पानी है, ये पानी है और उसमें ये भरा हुआ है, शनि ग्रह को अगर आप यूँ रख दोगे तो शनि ग्रह तैरने लगेगा, तैरने लगेगा, ठीक है, फ्लोट करने लगेगा। ये शनि ग्रह इतना डेंसिटी कम उसकी होती है, इस पानी से भी हल्का है ये। ये सवाल पूछे जाते हैं ये आपको, ठीक है। तो इस तरह से पूरी तैयारी करनी है, नंबर लाने फेल नहीं होना है, ठीक है। अच्छा, अब एक सवाल और बनता है कि मैं चलो एग्जामिनर हूँ, मैंने कहा नाना मैं तो कुछ और आपको सरप्राइज़ करूँगा, और मैंने कहा कि देखो ऐसा करते हैं, कि बल्कि सवाल जो आया हुआ है कि अलग अलग देशों की अलग अलग एजेंसीज कौन सी होती हैं। तो नासा की एजेंसी अमेरिका वाली है, अमेरिका की एजेंसी नासा है, ठीक है। ई एस ए यूरोपियन यूनियन की ई एस ए है, रशिया की कौन सी है, रॉस्कोमोस है, चाइना की सी एन एस ए है, इंडिया की इसरो है, जापान की जेक्सा है, ठीक है। सवाल ये मैच द फॉलोइंग पे आ चुका है, इसे कर लीजिएगा, ठीक है। मज़ा आ गया करने में, ठीक है। अब चलिए आगे बढ़ते हैं। अब एक अगला सवाल देखते हैं यहाँ पर कि भैया ये बताओ, एक सिम्बेक्स, सिम्बेक्स नाम के एक मैरीटाइम बायलैटरल एक्सरसाइज हुई है इंडिया और किस कंट्री के बीच में। तो पहले दो तीन शब्द समझते हैं। पहले मैरीटाइम का मतलब होता है नेवी वाली, माने समुद्र के अंदर वाली नेवी वाली, ठीक है। और बायलैटरल का मतलब होता है जिसमें दो लोग करें, और एक्सरसाइज का मतलब होता है जैसे कि मतलब कोई मिलकर अभ्यास, युद्ध अभ्यास कर रहे हैं। तो इस तरह के सवाल आते हैं कि पूरे इंडिया चाहे वो किसी बायलैटरल करे यानी एक दूसरे देश के साथ करे या मिल के कई लोग मिल के एक्सरसाइज करते हैं, तो वो एक्सरसाइज करते रहते हैं, जिससे कि वो युद्ध में प्रैक्टिस करते रहें। ऐसा ना हो कि मुँह उठाया जिस दिन युद्ध हुआ और चले गए और पता लग रहा है कि वहाँ पर कुछ समझ ही नहीं आ रहा है कि क्या होगा। तो एक्सरसाइज होती ज़रूरी है। अब एक्सरसाइज भी मैरिटाइम भी होती है, यानी नेवी वाली भी होती है, एयरफोर्स वाली भी होती है, आर्मी वाली भी होती है। तो पहले तो आपको ये समझना है कि कौन सी एक्सरसाइज की बात हो रही है। एग्जाम में बहुत पूछा जाता है कि मैरीटाइम है, नेवी है, एयरफोर्स। एक बार सवाल ये पूछ लिया गया था, तीन चार उन्होंने डाल दिया, बोला कि भैया बताओ ये कौन सी एयरफोर्स वाली है, कौन सी मैरीटाइम है, ठीक है। अब हम सवाल पे आते हैं कि भैया सिम्बेक्स जो है वो सिम्बेक्स किसके साथ है, श्रीलंका, स्वीडन, स्विट्जरलैंड और सिंगापुर। उसका आंसर है सिंगापुर। सिंगापुर के साथ मिलकर हमने सिम्बेक्स नाम की एक्सरसाइज कर रहे हैं और ये एक्सरसाइज जो है आप देखोगे ये navies of India and Singapore जो है करेगा, इसका नाम सिम्बेक्स है, जो कि विशाखापट्टनम में होगा, जो कि विशाखापट्टनम में होगा। तो या तो इससे पूछ लेगा कि किससे है आपका, तो मैच द फॉलोइंग हो जाएगा। कभी कभी प्लेस पूछ लेते हैं कि कहाँ पर ये एक्सरसाइज हो रही है, ठीक है, प्लेस पूछेंगे तो ये विशाखापट्टनम है। कभी कभी आपसे पूछ लेते हैं कि मान लो किसी मिलिट्री एक्सरसाइज के अंदर या कुछ कोई जहाज़ वगैरह, कोई बहुत बड़ा जहाज़ या कुछ मतलब कुछ यूनिक सा चीज़ जो है वो यूज़ हुई है, तो वो भी एग्जाम में पूछ लेते हैं। ये सब पूछा गया है, इसलिए सिर्फ फैक्चुअल सवाल वो वाला नहीं होता जो वन डे एग्जाम वाले, वो उस तरह से नहीं पढ़ना आपको, ठीक है, पास नहीं कर पाओगे, ठीक है, थोड़ा सा पढ़ो। अब मैं आपको होमवर्क देता हूँ, चलो अभी अभी के लिए, अभी के लिए अब बताओ कि सिनेक्स, ये स्लिनेक्स जो है ये किसके साथ एक्सरसाइज है और जिम जिमेक्स ये किसके एक्सरसाइज है। ये आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है कि भैया ये दो एक्सरसाइज जो हैं वो हिंदुस्तान किसके साथ बायलैटरल एक्सरसाइज कर रहा है, स्लिनेक्स और जिमेक्स, ये बताना है। और अभी कमेंट बॉक्स में बताओगे आप, देखते हैं कितने लोग वीडियो देख ही रहे हैं, नहीं तो खाली व्यूज़ आते रहते हैं और जनता पढ़ती वढ़ती नहीं है। चलिए, हर लोग हर लोग थोड़ी ना, सात लाख लोगों में सिर्फ सात सौ ही लोग तो बनते हैं। अब आपको ये देखना है कि आप क्या हो, आप ये हो कि ये हो। ये हो तो पापा मम्मी का पैसा फूक रहे हो, छोड़ दो पढ़ाई लिखाई, कुछ और अच्छा कर लो।
परचून वरचून की दुकान खोल लो, ढाबा वाबा खोल लो, ज़्यादा फ़ायदा रहेगा। लेकिन अगर आप ये हो तो फिर इस, इसका होमवर्क का आंसर लिखिएगा कमेंट बॉक्स में। चलिए, हाँ, एक transport aircraft manufacturing facility for Indian air force is set to come up in which city. क्या कह रहा है सुन, हिंदुस्तान में एक जहाज एयरफोर्स जहाज एयरक्राफ्ट की मैन्युफैक्चरिंग हो रही है। यहाँ दो सवाल आएंगे कि एयरक्राफ्ट की मैन्युफैक्चरिंग होने जा रही है, पहली बार मैन्युफैक्चरिंग होने जा रही है। पहला सवाल तो यह है कि वो कौन सा एयरक्राफ्ट है, ठीक है, लेकिन इस सवाल में पूछेंगे कि, कि वो एयरक्राफ्ट बन कहाँ रहा है, कहाँ बनाया जा रहा है। तो वो एयरक्राफ्ट बन रहा है वडोदरा में, यानी कि गुजरात के अंदर बनाया जा रहा है। कौन सा एयरक्राफ्ट है ये, अब हम इसको देख लेते हैं। एक ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट है, ये रहा आपका ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट, ये आपको, ये देखिए C C two nine five M W, C two nine five जो एयरक्राफ्ट है, ये जो है, ये एयरक्राफ्ट जो है वो गुजरात में वडोदरा में बनाया जा रहा है। और ये पहली बार ऐसा हुआ है, पहली बार ऐसा हुआ है कि ये मैन्युफैक्चर आउटसाइड यूरोप है, यानी कि अब इंडिया वाले भी पीछे नहीं रह गए हैं और भारत में भी ये एयरक्राफ्ट मैन्युफैक्चरिंग हो रही है। तो मैं ये कह सकता हूँ कि सरकार जो फिलहाल काम कर रही है, मैन्युफैक्चरिंग में जिस तरह से काम कर रही है, ये बहुत अच्छा काम कर रही है, हिंदुस्तान को आगे बढ़ना चाहिए। तो ये अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, चाहे वडोदरा वाला पॉइंट पूछ लेगा, चाहे C two nine five M W transport aircraft, transport aircraft पूछ लेगा। बना कौन रहा है, टाटा कंस्ट्रक्शन बना रहे हैं, टाटा वाले बना रहे हैं इस चीज़ को, टाटा वाले एयरबस के साथ मिलके बना रहे हैं। दो कंपनियां होती है, एयरबस होती है, बोइंग होती है, तो ये एयरबस के बना रहे हैं। अच्छा, अब मैं आपसे कहता हूँ मैन्युफैक्चरिंग, मैन्युफैक्चरिंग से मुझे दो तीन बातें याद आ रही हैं। एक है primary sector, secondary sector, tertiary sector. तो कमेंट बॉक्स में ये भी लिख देना कि प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शरी सेक्टर को क्या बोलते हैं, और हिंदुस्तान में सबसे ज़्यादा नौकरियाँ, सबसे ज़्यादा नौकरियाँ किस विभाग, किस सेक्टर से मिलती है, प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शरी। तो पहले बताना है कि ये है क्या, और फिर ये बताना है कि सबसे ज़्यादा नौकरियाँ किस में से है, और तीसरा चलो लगे हाथों बता दो कि सबसे ज़्यादा पैसा कौन सा सेक्टर कमाता है, प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शरी, तीनों बता दो। इकोनॉमिक्स का पॉइंट खत्म हो जाएगा और current affairs भी खत्म हो जाएगा। बाकी खत्म होने से पहले फिर से रिपीट कर रहा हूँ, वीडियो सब्सक्राइब कर दो, चैनल सब्सक्राइब कर दो, वीडियो लाइक कर दो, शेयर कर देना, और किसी को current affairs अगर पढ़ना हो तो ये फीस जमा करके ज्वाइन कर लेना यार। बस खत्म कहानी आज के लिए। नमस्कार, thank you, have a nice day.